तकदीर के खेल से निरास नहीं होते, जिंदगी में कभी उदास नहीं होते, तकदीर तो उनकी भी होती है मेरे यार जिनके हाथ नहीं होते जीरो लेबल बेसिक मैथ की पांचवी कलास में आपका बहुत-बहुत स्वागत है इसमया पढ़ने का चार्ट की गड़ित यानि की एट ग्रेड की मैथ, तहान से देखना, पूरा देखना, छोटी कलास बड़ी बात कलास छोटी होगी लेकिन मैटर ज़्यादा स्वामी लोगे, टॉपिक ज़्यादा स्वामी लोगे रेशनल नंबर जो कि आप लोगों की बहुत बड़ी मुसीबत बन चुकी है, परिमिय संख्या, आज मुसी की बारे में बात करेंगी, ये परिमिय लिखने का जो तरीका है, वो दूसरी चीज के लिए लिखा जाता है, वो परिमिय अलग है, ये होता है परिमिय संख्या, ज के बारे में हाल चाल समझना इनके क्या गुण होते हैं जैसे इंसान का गुण होता है एक दूसरे से जलन रखना होती है ना अक्सर ऐसा मत करना लेकिन दूफरा नंबर मित्रों का गुण क्या होता है कि अगर मित्र को छोटी सी भी सफलता मिल जाय तो पार्टी करना है ना, तो आगे देखना परमीए संख्या की सबसे बड़ा जो गुण होता है वो ये होता है कि अगर किसी भी परमोई संख्या में कोई भी परमीए संख्या आप लोग जोड़ोगे ठीक ना, मतलब समझना भी पूरा हम जो कहना चाहते हैं किसी भी पर्मिय संख्या में अगर कोई भी पर्मिय संख्या जोड़ोगे तो उसका जो अंसर आएगा वो भी एक पर्मिय संख्या होगा यह अलग चीज है जो लिखा हूँ अब बात जो कर बड़ा गई तो मैं उसको सिद्ध कर दिया ना बिल्कुल सही पर्मिय संक्या में पर्मिय संक्या जोडने पर हमेशा पर्मिय संक्या ही आती है जैसे इनसान से हमेशा इनसान के ही बच्चे पैदा होते है कभी घोड़ा बिल्ली कुत्ता नहीं होता है है न तो उसी तरह से होता है दूसरा बात किसी भी रैफरनल नंबर यानि की परमिय संख्या में अगर सूनी को जोड़े या फिर सूनमें परमिय संख्या को जोड़े ये परमिय अलग चीज है भाई इसको लिखा था हमने ही लेकिन दूसरे उद्देश से तो मान आपर इवर्टित रहता है मतलब कोई फरक नहीं पड़ता है जैसे जीरो में सेबन जोड़ोगे तो सेबन आएगा ठीक ना सेबन में जीरो जोड़ोगे तब ही सेबन आएगा टू अपान थ्री में जीरो जोड़ोगे तब भी टू अपान थ्री आएगा और अगर इसी को ऐसे कर लो टू अपान थ्री बाद में जोड़ो तब भी क्या आएगा टू अपान थ्री ही आएगा ये जीरो का एक बहुत बड़ा गुण पर गुण है बात समझ गए ना हाँ तो समझ ना आगे समझते चलना बस देखते चलना ये तो एक गुण हो गया एक बात और पूरी कलास देखना तभी समझ में आएगा छोड़ के मत भागना बीच में और हाँ जो आपने परगुण देख लिया ना इसी गुण के कारण सूनने को यानि कि जीरो को परिमिय संख्याओं के योग का तत्समक आवयो भी कहा जाता है इसको रट लेना दिमाग में बसा लेना जीरो को परिमिय संख्याओं का योग का तत्समक आयो मिन्स होता है आइडेंटी एलिमेंट भी कहा जाता है अभी आगे हम आपसे सवाल करेंगे इसी पर तो याद रखना इसको भूलना मत इसक्रीन साट ले लो दूसरा परगुण देखना गुड़ा वाले में आपने देख लिया ना भागवाला जोडने वाला भी देख लिया किसी परिमिय संख्याओं याई कि रेफनल नंबर को अगर जीरो से गुड़ा करेंगे याई कि सूने से गुड़ा करेंगे तो हमेशा क्या आता है सूने ही आता है एक बात आपको और बता दें चाहे रिफ़नल नमबर हो, चाहे रिफ़नल नमबर हो अगर आप जीरो से गुड़ा करोगे किसी भी संख्या में चाहे दसमलों लगा है नहीं लगा है, घात लगी है कैसे भी है, वो किसी भी स्थिती में है हमेशा कोई भी संक्या गुड़ा करके देख लो, अगर जीरो उसमें होगा, तो हमेशा क्या आएगा, जीरो ही आएगा, एक बात मैं आपको और बता दूँ, ये मत सोचना कि कोई अगर बड़ा सा नंबर दिया गया तो जीरो नहीं आएगा, कितना भी बड़ा कुछ भी दिया है, अ जालूम है आपको, ये जीरो आएगा क्या, ना, ऐसी इस्तिती में जीरो नहीं हो सकता है, चुकि जहां पर पलफ लगा है, इसके इधर का सेफ रहेगा, हाँ, उधर अगर पलफ नहीं लगा है, तो उधर का जीरो हो सकता है, उधर का जीरो हो सकता है, तो ये जान लीजिए यह हम आपको जो बताने वाले थी इसमें सटीक नहीं बैठा मैं आपको सटीक सटीक बता दूं हाँ ऐसा देखना इधर जैसे अगर कहीं गुड़ा ही हो रहा है यह देखो जीरो है यह ऐसी इस्तिती में इसका उत्तर आएगा जीरो देखो है तो बहुत बड़ा लेकिन बीच कार से सड़ा हुआ ही है बड़ ऐसा कहना उचीत नहीं क्योंकि जीरो के बीना मैं था धूरी है है ना तो यह इसकी प्रपर्टी थी फिलाल इसका गुड़ा आप समझ गये होंगे आगे बढ़ते हैं ध्यान देना अगर कहीं भी जीरो है गुड़ा के मामले में तो सब जीर का प्रगुड़ एक ही खासिध एक फीचर है यहनी कि वन अगर इसको किसी भी संख्या से गुड़ा करोगे चाहे वो पर्मी है या अपर्मी है कुछ भी है तो हमेशा वही संख्या आती है जैसे अगर आप दिवाल में हाओ तो आपके हाथ में ही तर्द होगा दिवाल में सिर पटकेगा तो क्या होगा उसके सिर में दर्द होगा बर दिवाल में नहीं होगा उसी तरह से मतलब समझ गये होगे कि अगर वन का किसी भी संख्या में आप गुडा करोगे तो हमेशा वही संख्या आएगी कोई फरक ने पड़ेगा जैसे 172 का वन में करोगे 172 आएगा 1753 का मल्टीपल वन से करोगे 1753 आएगा और कोई भी नमबर ले लो आप दुनिया का कोई भी नमबर अगर वन से मल्टीपल करोगे तो हमेशा वही नमबर आएगा चाहे वो अंडर रूट में है चाहे वो परमिये है या परमिये है कुछ भी है जैसे भी है जिस इस्तिती में है ये उसी इस्तिती में और वही आएगा ये इसकी एक खासियत होती है पूरा क्लास देखना मैं बार-बार बोल रहा हूँ भागना मत देखिए मित्रों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है ये अब परमिये संख्या ये की रेफिनल नंबर का योगातमक परतिलोम ध्यान देना अगर आप पूरा क्लास देख लेते हो का चाहर की न तो एक बात याद रखना कॉंपरिटिशन की जो भी परिक्षाएं होती है कच्छा दस के बाहर का कोई भी मैथ नहीं आता है बसरते उसमें अंतर ये होता है कि आपको कम समय में ज्यादा कुश्चन की वर टिक करना होता है और वो बेस यहीं से सुरू होता है इसलिए इन कलासों को पूरा देखना उपर नंबर दिया गया अगर कोई additional help चाहिए तो आप ले सकते हो योगातमक परतिलोम क्या होता है योगातमक परतिलोम को इंगलिस में बोलते है additive inverse ठीक तो additive inverse क्या होता है उसी की बारे में हम बात करेंगे किसी भी संख्या को चिन बदल करके लिख दो मतलब negative बना दो बस वही उसका योगातमक परतिलोम है बात समझ में आई ना किसी परमिय संख्या की योगातमक परतिलोम को परमिय संख्या का रिडातमक यानि कि negative या विपरीत भी कहा जाता है यह परमिय जो सिद्ध किया जाता है वह अलग चीज है यहाँ पर आप रेफनल लिख लीजिए ठीक है रेफनल नंबर ज्यादा अच्छा रहेगा बात समझ में आई जैसे सेबन का अगर योगातमक परतिलोम बोलें additive inverse बोलें तो क्या होगा माइनस सेबन हो जाएगा अगर माइनस टू अपान थिरी का additive inverse बोलेंगे तो प्लस में टू अपान थिरी हो जाएगा और अगर प्लस में टू अपान थिरी का additive inverse बोलेंगे तो माइनस में हो जाएगा ध्यान देना भिन्नों में ये केवल और केवल चिन बदलेगा बस अगर गुडातमक परतिलोम बोलेंगे तब आप पलट दोगे भिन्नों को चिन नहीं बदलेगा लेकिन तो मतलब समझना यहापर कांसेप्ट समझना बात समझ में आ गई ना कोई भी संख्या उसका चिन बद बदलो बस मैं है परिमिय संख्या का गुडातमक परति लोम जी घंगरा अगर। कोदें नहीं तो इनिकली की अजय की Alexandric T ac यहनि उसका उल्टा भी कहा जाता है जैसे उदाराण के लिए तीन बटा सात का गुड़ा आत्मक परतिलूम शात बटा तीन बस सिंपल सी बात है सीधा सा समझें लू कर दो इंगा और अगर मैंने कहा की चलो बाई बताओ तो पांच बटाद हो जाएगा दो बटा पांच अचा कमेंट करके बताना अब आज जो है पहले से कुछ कम हो गई क्या क्या क्योंकि माई को हमने यहां पे लगा लिया पहले हाथ में लिया तो कम नहीं होनी चाहिए है ना बात समझ गए ना तो यह होता है गुडात्माग पर दिलोम आपको बता दें कि पेमेंट वाली 70% क्लास अब आप फ्री में पा सकते हैं जिसके लिए लोग पेमेंट करते हैं आप PVR इस्टेडी के अफिसियल फेस्बुक पेज को लाइक करके फालो कर लें फेस्बुक पर वहां से आप फ्री में देख सकते हैं लाइब भी देख सकते हैं PVR इस्टेडी के फेस्बुक पेज पर इतना ही नहीं तो आपके कमेंट का जबाब भी वहां पर तुरंत मिलेगा बहुत फास्ट काम हो रहा है तो अभी फेस्बुक ओपन करिएगा जहां पर फ्रेंड स देख रहे हैं तो यूटूब पर जाएं PVR इस्टेडी सर्च करें और PVR इस्टेडी के सभी चैनल को सब्सक्राइब करें देखिए एक फंडा और क्लियर कर लिजिए वो क्या है कि माइनस में अगर कोई भी संख्या है उसका गुडात्मक परतिलों बताना है तो आपको तो इसका क्या हो जाएगा वैसे रील में आपको दिख नहीं रहा है बट इसके नीचे वन है यह मानते हैं ठीक तो यह पलट जाएगी यानिकि वह ना पान जो है वह नाइन हो जाएगा लेकिन चिन ना भूलना चिन माइनस में था तो माइनस में ही रहेगा यह बहुत सब्सक्राइब करें और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब ने के तो तुरंद कर लें अन्य स्टडी मेटरियल एवं फिरी की अन्य महत्तों पूर्ल अपडेट के लिए बिजिट करें पीवियर स्टडी डाट कॉम और हां अगर आप एडिशनल हल्प चाहते हैं कोई क्ला क्लास आपको नहीं मिल रही कोई क्लास आपको प्राब्लम कर रही तो आप हमें खोन काल भी कर सकते हैं सुबा 10 बजे से साम 6 बजे तक और पीवियर स्टडी को फेस्बुक ट्विटर इंस्टाग्राम पर फालो करें लाइक करें और चैनलों को सब्सक्राइब करके बेल आप सभी को और हाँ इन्ही बातों के साथ आज का क्लास तो खतम करेंगे लेकिन अभी तक अगर आपने इसी लाइक निके तो कर देना और दोस्तों में भी शेयर कर देना जिससे की हर कोई पढ़ सके पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया तो चलते हैं फिर दिनी बातो किसा, जय हिन, जय भाराद!